आखिर क्यों परिणीति चोपड़ा कर रही हैं राघव चड्डा से शादी? वजह जानकर आप हो जाएँगे हैरान। नमस्कार, स्वागत है आपका N27 News में। आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। जी हां, आज हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड की टैलेंटेड और हॉट अभिनेत्री परिणीति चोपड़ा की, जो राघव चड्डा से जल्द ही शादी करने वाली हैं। आज हम उनसे जुड़ी कुछ राज की बातें बताने वाले हैं जो शायद आप सभी ने पहले कभी नहीं सुनी होंगी। एक्ट्रेस परिणीति चोपड़ा आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। परिणीति न सिर्फ अपनी एक्टिंग बल्कि अपनी सिंगिंग के लिए भी जानी जाती हैं। अब तक के करियर में उन्होंने कई फिल्मों में काम किया है। वो उन अभिनेत्रियों में से एक हैं जो हमेशा ही पर्दे पर कुछ अलग और नया करने की चाह रखती हैं। आपको बता दें कि परिणीति चोपड़ा का जन्म हरियाणा के शहर अंबाला में 22 अक्टूबर 1988 को एक हिंदू परिवार में हुआ था। उनका निकनेम टीशा और परी है। उनके पिता का नाम पवन चोपड़ा और माता का नाम रीना चोपड़ा है। परिणीति के दो भाई भी हैं जिनका नाम शिवांग चोपड़ा और सहज चोपड़ा है। परिणीति चोपड़ा पढ़ने में काफ़ी होशियार थी। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा हरियाणा अंबाला के convent of Jesus and Mary Ambala school से पूरी की है। इसके बाद परिणीति चोपड़ा अपने आगे की शिक्षा और कॉलेज की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड चली गई थी। परिणीति ने इंग्लैंड के Manchester business school, Manchester England college में प्रवेश प्राप्त किया, जहां पर उन्होंने बिजनेस, फाइनेंस और इकोनॉमिक्स में ऑनर्स की डिग्री प्राप्त की और फिर भारत लौट आई। परिणीति चोपड़ा शुरू से ही इन्वेस्टमेंट बैंकर बनना चाहती थी, लेकिन जॉब ना मिलने की वजह से उन्हें भारत लौटना पड़ा। इसके बाद उनकी चचेरी बहन प्रियंका चोपड़ा ने उन्हें यशराज फिल्म स्टूडियो में मार्केटिंग विभाग में नौकरी दिलवाई। यहीं से उनके मन में अभिनेत्री बनने की इच्छा हुई और उन्होंने साल 2011 में film ladies versus Ricky Bahl से अपना बॉलीवुड डेब्यू किया। इस फिल्म में परिणीति चोपड़ा ने रणवीर सिंह और अनुष्का शर्मा जैसे स्टार कास्ट के साथ काम किया। इस फिल्म में परिणीति ने डिम्पल चड्डा का किरदार निभाया था। फिल्म में परिणीति की एक्टिंग की जमकर तारीफ हुई थी। इसके बाद इश्कज़ादे, शुद्ध देसी रोमांस, हंसी तो फंसी, मेरी प्यारी बिंदु, गोलमाल अगेन, केसरी, जबरिया जोड़ी और ऊंचाई जैसी फिल्मों में काम किया है। आपको बताते चलें कि परिणीति चोपड़ा को साल 2012 में film ladies versus Ricky Bahl के लिए बेस्ट डेब्यू एक्ट्रेस और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था। वहीं 2012 में इश्कज़ादे के लिए स्पेशल मेंशन और 2015 में style icon of the year award मिला था। अब बात करें आम आदमी पार्टी के नेता और परिणीति चोपड़ा के होने वाले पति राघव चड्डा की। वे राजनीति में आने से पहले एक चार्टेड अकाउंटेंट थे। यूं तो एक राजनेता होने के कारण राघव चड्डा की नेटवर्थ सही आंकना शायद ही कुछ कह पाएं। रिपोर्टर्स की माने तो राघव चड्डा के पास कुल संपत्ति 50 लाख रुपए की है, जो कि परिणीति चोपड़ा की कुल संपत्ति से कई गुना कम है।
एक्ट्रेस करोड़ों की मालकिन है। आप नेता ने नामांकन के दौरान ब्यूरो किया था, जिसमें बताया था कि उनके पास सैंतीस लाख रुपए का घर, एक मारुति सुजुकी कार है, जिसकी कीमत करीब तेरह लाख रुपए है। वहीं अगर परिणीति चोपड़ा की बात की जाए तो वो राघव चड्डा से कमाई हो या प्रॉपर्टी, हर मामले में कई गुना आगे हैं। एक्ट्रेस एक महीने की कमाई राघव की कुल संपत्ति से भी ज्यादा है। वो एक महीने में 40 लाख से भी ज्यादा की कमाई करती हैं। इंडस्ट्री की ए लिस्टेड सेलिब्रिटीज में से एक हैं। उनके पास लगभग 60 करोड़ की संपत्ति है। वो एक फिल्म के लिए करीब 5 करोड़ रुपए चार्ज करती हैं। परिणीति चोपड़ा के पास मुंबई में ए फेसिंग अपार्टमेंट है। उनके पास Audi A six, Jaguar X J L और ओडी क्यू फाइव जैसी कारें हैं जिन्हें वो चलाती हैं। इन कारों की कीमत करोड़ों में है। परिणीति चोपड़ा और राघव चड्डा के बीच एक बात सिमिलर है, दोनों ने एक ही जगह से पढ़ाई की है। उन्होंने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से अपनी पढ़ाई पूरी की है। परी राघव से पढ़ाई के मामले में भी काफ़ी ज़्यादा आगे हैं। जहां आप नेता ने दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से पढ़ाई की, दिल्ली यूनिवर्सिटी से बीकॉम किया और बाद में लंदन से इकोनॉमिक्स की डिग्री ली। वहीं बॉलीवुड एक्ट्रेस ने इंग्लैंड के एयरलाइंस मैनचेस्टर बिजनेस स्कूल में पढ़ाई की है। इतना ही नहीं, उनके पास बिजनेस फाइनेंस और इकोनॉमिक्स में ट्रिपल ऑनर्स की डिग्री भी है। अभी के लिए इतना ही। ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।